नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने channel incredible study with R.P में। और आज के इम्पोर्टेंट वीडियो में हम लोग देखेंगे उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के बारे में लेटेस्ट न्यूज़ देखेंगे। तेईस को आ सकता है इसका फैसला, हाई कोर्ट का आदेश आया है। इसके पूरा आदेश के मैं विवरण आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर देख सकते हैं, शिक्षक भर्ती मामले में तेईस तक लिखित बहस दाखिल करे वकील। मामला यहाँ पर देख सकते हैं, हाई कोर्ट का आदेश है, मामला जल्द निस्तारित करने के आदेश है। हाई कोर्ट, इलाहाबाद हाई कोर्ट की लखनऊ पीठ ने प्रदेश के प्राथमिक स्कूलों में उनहत्तर हजार सहायक शिक्षकों की भर्ती में राज्य सरकार समेत सभी पक्षकारों की विशेष अपील पर उनके वकीलों को लिखित बहस तेईस जनवरी तक दाखिल करने को निर्देश दिए हैं। न्यायमूर्ति पंकज कुमार जायसवाल और न्यायमूर्ति नरेंद्र कुमार जौहरी की खंडपीठ ने यह आदेश इससे संबंधित अपीलों पर दिया। इस मामले में फाइनल सुनवाई जारी है। इस मामले में एकल न्यायाधीश के उस फैसले और चुन को और चुनौती दी गई है, जिसमें राज्य सरकार को भर्ती परीक्षा में न्यूनतम अर्हता अंक और समान वर्ग के लिए 45 और अनारक्षित वर्ग के लिए 40 फीसदी रखे जाने के निर्देश दिए गए थे। इस मामले में कोर्ट के समक्ष राज्य सरकार की तरफ से महाधिवक्ता राघवेंद्र सिंह ने गत 24 सितंबर को दलील दी थी। इसके बाद से अन्य पक्षकारों के अधिवक्ताओं की बहस जारी थी। कोर्ट ने अगली सुनवाई तेईस जनवरी को नियत की है। बीते साल की शुरुआत में भर्ती परीक्षा के बाद राज्य सरकारों में ने इसके अर्हता अंक सामान्य वर्ग के लिए पैंसठ और अनारक्षित वर्ग के लिए साठ प्रतिशत फीसदी तय कर दी थी। इसके खिलाफ एकल पीठ में कई याचिकाएं दायर हुई थीं और उक्त निर्देश दिए गए थे। बीते शनिवार को मामले की फाइनल सुनवाई जारी रही। याचिकाओं के वरिष्ठ वकील प्रशांत चंद्र के सुझाव पर और हाल ही में सुप्रीम कोर्ट के आदेश सुप्रीम कोर्ट के आदेश के मद्देनजर अदालत ने मौखिक बहस को सीमित करने के लिए संबंधित पक्षकारों के वकीलों को लिखित बहस तेईस जनवरी तक दाखिल करने के निर्देश दिए हैं। इससे ये इस मामले का जल्द निस्तारण किया जा सके। इस भर्ती में इस भर्ती मामले में अभ्यर्थी राजधानी में धरना प्रदर्शन भी कर चुके हैं। आपको बता दें, कई जगह इसके धरना प्रदर्शन हुए हैं और हो सकता है शिक्षक भर्ती के मामले अगर तेईस तक लिखित बहस हो जाती है और सब कुछ सही रहता है तो तेईस तारीख तक इसका फैसला आ सकता है। हाईकोर्ट जल्दी इसका निस्तारण करने के लिए राजी हो गया है ताकि जल्द निस्तारण हो सके और उनहत्तर हज़ार में जो भी कैंडिडेट हैं उनकी ज्वाइनिंग हो सके। इस वीडियो में इतना ही। प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए इस चैनल को। Thank you.